So hello everyone, welcome to our channel biology gram. स्वागत है आपका इस छोटे से चैनल पर biology Gram पर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं asexualreproduction के बारे में। उससे पहले याद देखो, काफ़ी टाइम से मेरी वीडियोस अपलोड नहीं हो पा रही हैं, जिसकी वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है मुझे भी और मेरे चैनल को भी। उसका सी टी आर डाउन हो गया है, तो मैं होप करूँगा कि आप लोग उसको बेटर करने में मेरी हेल्प करेंगे। तो अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, asexualreproduction. अब पहले हम बात करते हैं reproduction के बारे में। reproduction ऐसा कोई भी बंदा नहीं है जो भी वीडियो देख रहा है, ऐसा कोई भी पर्सन नहीं है जिसको reproduction के बारे में ना पता हो कि reproduction क्या होता है। फिर अगर एक, एक एग्जाम्पल लेते हैं यहाँ पे, पहले अगर reproduction मैं डिसाइड कर लेता हूँ कि मुझे reproduction नहीं करना, मुझे एक ऑफस्प्रिंग को बर्थ नहीं देना, तो चल जाएगी ये वाली बात। पर अगर पूरी वर्ल्ड, पूरा इंडिया, पूरी वर्ल्ड ये डिसाइड कर लेता है कि हम लोग reproduction नहीं करेंगे, एक नए ऑफस्प्रिंग को जन्म नहीं देंगे, तो फिर क्या होगा? उस पॉइंट ऑफ टाइम पे मेरे भाई ना तो न्यू जनरेशन आएगी और पुरानी जनरेशन जो है वो एक्सटेंड होती जाएगी, क्योंकि एज ए नेचुरल, वो नेचुरल फिनोमेना है, ठीक है, डेथ होना नेचुरल फिनोमेना है, तो वो डेथ होती जाएँगी, लेकिन नई जनरेशन भी नहीं आ रही है, जिसकी वजह से क्या होगा, ह्यूमन सिविलाइजेशन एक्सटेंड होता जाएगा, जो ह्यूमन्स हैं वो एक्सटेंड होते जाएंगे, कुछ टाइम के बाद में बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे, ठीक। तो reproduction नेसेसरी है अब इस चीज़ के लिए, जनरेशन ले लाने के लिए reproduction ज़रूरी है, और जनरेशन आएगी तभी ह्यूमन का एक वजूद रहेगा इस अर्थ पर, ठीक। तो उसके लिए हमें reproduction करना ही है। अब इसमें भी दो तरीके के reproduction होते हैं, एक होता है asexualreproduction, एक होता है asexualreproduction. हम जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं asexualreproduction के बारे में आज। अब asexualreproduction में क्या होता है यार, एक सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है, ठीक है। asexualreproduction में एक सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व होता है और सेक्सुअल reproduction में टू पेरेंट्स नीडेड होते हैं, टू पेरेंट्स नीडेड होते हैं। अब दो पेरेंट्स कैसे, इसको ये समझो, आप लोगों के पेरेंट्स होंगे, उनको उन्होंने जन्म दिया होगा, मदर एंड फादर, दो पेरेंट्स हो गए। अगर एक एलिफेंट का बेबी है तो उसके मदर एंड फादर दोनों होंगे, है ना। अगर एक डॉग है तो उसका पपी है तो उसके भी मदर एंड फादर होंगे। तो ऐसे करके दो लोगों को, दो लोग नेसेसरी होते हैं सेक्सुअल reproduction में। बट asexualreproduction में ऐसा कुछ भी नेसेसरी नहीं है, उसमें सिंगल पेरेंट से भी काम चल जाता है। अब asexualreproduction में भी काफ़ी तरीके के reproduction आते हैं, तो एक बार उन सारे reproduction को डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन से reproduction होते हैं। कुछ टाइप्स होते हैं, कुछ पॉइंट्स हैं, तो वो ये लिखे हुए हैं, है ना, उनको डिस्कस करते हैं पहले हम। अब यार देखो, सबसे पहले अगर हम बात करें Binary fission की, ठीक है, Binary fission काफ़ी बार नाम भी सुना होगा इस टॉपिक के बारे में, इस, इस वर्ड के बारे में, Binary fission. तो ये होता है अमीबा में। अब अमीबा में कैसे होता है एक बार ये देखना, ये हमारा अमीबा, ये अंदर न्यूक्लियस, ठीक है, ये हमारा अमीबा हो गया। अब जब ये डिवाइड करेगा ये इस तरीके से होगा। जब ये डिवाइड करेगा तो कुछ इस तरीके से होगा, इसका साइटोप्लाज्म दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, टू डॉटर सेल्स बनाएगा। अब मुझे नहीं पता इनको सन सन सेल्स क्यों नहीं कहते हैं, मुझे नहीं पता, बट इनको डॉटर सेल्स बोलते हैं, ठीक है। तो अमीबा फुल्ली ग्रोन बनेगा, लेकिन ये अब मैं फुल्ली ग्रोन क्यों कह रहा हूँ वो फ्रेगमेंटेशन वाले पार्ट में समझ में आएगा आपको। जो ये फ्रेगमेंटेशन वाला पार्ट है यहाँ पर समझ में आएगा कि मैं फुल्ली ग्रोन क्यों कह रहा हूँ इसको। एक अमीबा दो पार्ट्स में डिवाइड होके दो डॉटर सेल्स बना लेगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया Binary fission जो कि करता है अमीबा। अब अगर हम बात करें मल्टीपल फिजन, तो देखो यार यहाँ पे क्या हुआ, Binary fission. ऐसा ही सेम चीज़ प्लाज्मोडियम करता है, बट वो मल्टीपल फिजन करता है। कैसे? ये एक प्लाज्मोडियम है, बाहर इसकी एक आउटर कवरिंग है, ठीक है, प्रोटेक्टिव आउटर कवरिंग है। ये बहुत सारे प्लाज्मोडियम को बना देगा, एक प्लाज्मोडियम काफ़ी सारे प्लाज्मोडियम्स को बर्थ देगा, ठीक। उसके बाद क्या होगा, जब ये रप्चर करेंगी तो सारे प्लाज्मोडियम बाहर आ जाएंगे ह्यूमन बॉडी के अंदर, ठीक है। इस तरीके से प्लाज्मोडियम ग्रो करता है। अमीबा में क्या है, एक Binary fission में जो अमीबा करता है उसमें क्या है, एक सेल दो पार्ट्स में डिवाइड करेगा जो कि डॉटर सेल्स बनाएगा। मल्टीपल फिजन में क्या है, एक प्लाज्मोडियम काफ़ी सारे प्लाज्मोडियम बनाएगा और फिर जब वो रप्चर करेंगे तब वो ह्यूमन बॉडी में जाएंगे, मतलब ह्यूमन बॉडी में ही होते हैं बट वो फैल जाते हैं, ब्लड में चले जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें फ्रेगमेंटेशन की, यार इसको ध्यान से देखना, देखो फ्रेगमेंटेशन कुछ कुछ इसके जैसा ही है बट इससे काफ़ी अलग है ना, समझ में आएगा अभी। मान लो ये स्पाइरोगायरा है, ये दो दो नहीं है, एक ही है, पूरा एक पर्टिकुलर एक सिंगल पीस है ये ये स्पाइरोगायरा है, ठीक है। अब इस स्पाइरोगायरा को मैंने डिवाइड करवाया, या इसका मतलब जैसे इस ये दोनों अलग हुए वैसे मैंने इन दोनों को अलग करवाया, तो ये ऐसे डिवाइड हो जाएंगे दो अलग अलग पार्ट्स में, ठीक। ये वाला एक छोटे पार्ट में डिवाइड होगा, ये वाला एक छोटे पार्ट में होगा। अब ये दोनों पार्ट्स अलग से ग्रो करेंगे, ऐसा नहीं है इसकी तरह नहीं है, ये फुल्ली ग्रोन थे, ये एक बड़ा था उसकी तरह ही ये दोनों बड़े बड़े बन गए थे, ठीक। लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें ऐसे समझो इसको, ये स्पाइरोगायरा हमारा पूरा एक, ठीक। उसके बाद ये डिवाइड करेगा जब ये, तो ये छोटे पार्ट्स में डिवाइड करेगा, छोटे छोटे पार्ट्स में, ये दो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करेगा, ठीक है। उसके बाद ये क्या करेगा, उसके बाद ये दोनों अलग अलग एक इंडिविजुअल में डिवाइड करेंगे, मतलब ग्रो कर जाएंगे, अलग अलग एक एक इंडिविजुअल में ये ग्रो कर जाएंगे, तो ये दो बन जाएगा, एक से दो, ठीक है ना। इसको ऐसे ले सकते हैं कि ये पूरा एक दे रखा है, पूरा एक दे रखा है, दो में डिवाइड हुए बट छोटे छोटे, फुल्ली ग्रोन नहीं है ये, ये छोटे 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 हैं, ठीक है। उसके बाद में दोनों बड़े होंगे, इस तरीके से। बट इसमें क्या था, अमीबा में पहले से ही जब डिवाइड डिवीजन हुआ था डॉटर सेल्स में तो ये फुल्ली ग्रोन थे। ये डिफरेंस है इसमें उन दोनों में, ठीक है। अब हमने पढ़ लिया Binary fission, उसके बाद पढ़ लिया हमने मल्टीपल फिजन, फिर हमने पढ़ लिया फ्रेगमेंटेशन। अब आता है हमारा बडिंग। अब देखो यार बडिंग भी काफ़ी सिंपल है, जो कि हाइड्रा में होता है। हाइड्रा में हमने काफ़ी बार सुना है कि बडिंग होती है। अब हाइड्रा में क्या है, सिंपली एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है, ऊपर टिनीडियाज होते हैं, ठीक है, इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। अब इसमें क्या है, यहाँ पे छोटा सा एक, यहाँ पे छोटी सी एक बड निकल आती है, यहाँ पर क्या निकल आती है, छोटी सी बड निकल आती है, जो कि एक सेपरेट इंडिविजुअल बनाती है बाद में। ये सेपरेट इंडिविजुअल बनाएगी एक बड, समझे। ये एक सिंगल इंडिविजुअल है, ऐसे मान लो जैसे ये एक इंडिविजुअल है, ठीक, इसमें एक बड और निकल आई, ये ऐसे निकल आई एक बड, ये ऐसे एक बड और निकल आई, लेकिन कुछ टाइम के बाद में ये एक सिंगल अलग से इंडिविजुअल बन जाएगा, ठीक है। वैसे ही इसमें होता है। ये पूरा एक हाइड्रा है हमारा, हाइड्रा में एक छोटी बड निकल के आई, फिर ये वाला जो पोर्शन है, ये पूरा पोर्शन, ये वाला पूरा पोर्शन ये अलग हो जाएगा, ठीक। इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलेंगे हाइड्रा, जो कि हमारा क्या होता है, बडिंग में, ठीक है, सॉरी इसको बडिंग बोलेंगे, जो कि होता है हमारा हाइड्रा में, ठीक। उसके बाद हम स्पोर फॉर्मेशन को या लास्ट में पढ़ेंगे, क्योंकि इसमें एक स्पेशल चीज़ है, थोड़ा बताने लायक चीज़ है, तो स्पोर फॉर्मेशन को हम बाद में पढ़ेंगे। पहले पढ़ते हैं रीजनरेशन, जो कि होता है प्लेनेरिया में। अब रीजनरेशन क्या है, रीजनरेशन ऐसे समझ लो, अगर ये है, ठीक है, इसका एक्सीडेंट हुआ, ये ह्यूमंस में नहीं है, सिर्फ इसमें प्लेनेरिया में है बस, और किसी के साथ में नहीं है। ये प्लेनेरिया है, इसका एक्सीडेंट हुआ, ऐसे समझ लो इसको, ये एक प्लेनेरिया है, ठीक है, ये दो तीन पार्ट्स में डिवाइड हो गया। इसका माउथ वाला पोर्शन ये रहा, बॉडी वाला पोर्शन ये रहा, एंड टेल वाला पोर्शन ये रहा। ये तीन पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है अब तक। अब ये क्या करेंगे, ये अलग अलग तीन इंडिविजुअल्स में ग्रो कर जाएंगे, ये अलग अलग तीन इंडिविजुअल्स में ग्रो कर जाएंगे। अब आप कहोगे कि ये माउथ के जो सेल्स हैं वो तो माउथ के सेल्स तो बिल्कुल बॉडी में भी माउथ के जैसे सेल्स बना लेंगे, और बॉडी के जो सेल्स हैं वो बॉडी जैसे सेल्स बनाएंगे, टेल की जो सेल्स है टेल जैसे सेल्स बनाएंगे, तो फिर ये अपने आप को ग्रो कैसे करेगा? तो ये अपने सेल्स में चेंजेस करता है, ये अपने सेल्स में चेंजेस करता है, जिसकी वजह से ये पूरा एक अगर डिवीजन हो भी जाता है इसका, तो ये न्यू फुल्ली ग्रोन बन जाता है उसी एक पर्टिकुलर पार्ट से, ठीक है। अगर तीन हिस्से में टूटा है तो तीन हिस्से में बन जाएगा, छः हिस्से में टूटा है तो छः हिस्से में बन जाएगा, ये छः न्यू इंडिविजुअल्स को बर्थ देगा ये, जैसे कि हाइड्रा में हुआ था, अगर हाइड्रा को यहाँ से तोड़ दिया जाए, यहाँ से तोड़ दिया जाए तो ये भी नया पार्ट बन जाएगा, ये भी नया पार्ट बन जाएगा। इसको मान लो ऐसे करके मान लो ये पूरा एक हाइड्रा है, ये प्लेनेरिया है, ठीक है। अगर मैं इनको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूँ, दो पार्ट्स में मैंने डिवाइड कर दिया इनको, तो ये फुल्ली ग्रो कर जाएगा और ये भी फुल्ली ग्रो कर जाएगा, ये दोनों फुल्ली ग्रो कर जाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, रीजनरेशन। रीजनरेशन मतलब दोबारा बनना, रीजनरेशन मतलब दोबारा बनना। अब सबसे इंटरेस्टिंग ये आ रहा है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, अब यार वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में क्या है कि वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के नाम समझ में आ रहा है कि वेजिटेबल्स या प्लांट से रिलेटेड कुछ होगा, ठीक है। इसमें तीन पार्ट्स होते हैं, cutting, layering, grafting. Cutting, layering and grafting. Cutting क्या होता है पहले उसको देखते हैं। कटिंग देखो, इसको ऐसे समझो, जैसे ये एक रोज, रोज प्लांट है, ठीक है, ये रोज प्लांट है, इस पर एक स्टेम लग रही है इसकी, ये इसी की, इसी की ब्रांच है, ये स्टेम है, ठीक है, ये इसके साथ में अटैच है। हमने क्या किया, ये वाला स्टेम तोड़ा, इसको तोड़ा, इसको तोड़ने के बाद में हमने इसको अलग ग्रो करना स्टार्ट कर दिया, हमने इसको अलग ग्रो करना स्टार्ट कर दिया, तो ये भी ग्रो कर जाएगा, ये भी ग्रो कर जाएगा। अब फोर्टीन फेब आने वाला है तो बहुत लोगों के काम में आएगा, तो ये लोग कर सकते हैं कटिंग वाला पोर्शन, कटिंग वाला पार्ट हम कल आप लोग कर सकते हो। तो इसमें करना क्या है कि एक, एक पार्ट को लेके, एक प्लांट को लेके उसमें से एक पार्ट हमने तोड़ा और उसको ग्रो करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, उसको ग्रो करना स्टार्ट कर दिया, तो ये भी ग्रो कर जाएगा, इस पर भी रोज़ आना स्टार्ट हो जाएंगे, इस पर भी फ्लावर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब इसके एडवांटेजेस क्या क्या हैं इन चीज़ों को करने के, वो लास्ट में बताऊंगा मैं। तो ये इससे हम दूसरे इंडिविजुअल बना सकते हैं कट करके, मतलब कि इसमें से ही एक ब्रांच तोड़ी, स्टेम तोड़ी और लगा दी हमने, इसमें से स्टेम तोड़ के दूसरी मैंने लगा दी पॉट में, और हमारा कटिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, देखो जैसे ये है, ड्राइंग पे मत जाना, ये वाली एक ब्रांच ली हमने, वो स्टेम ली हमने, ठीक है, ये वाली स्टेम लेके हमने तोड़ी, ये वाली स्टेम हमने पूरी कट कर दी इसमें से, ठीक है, और एक नए इंडिविजुअल बनाने के लिए हमने इसको एक पॉट में लगा दिया, इसको हमने एक पॉट में लगा दिया, तो ये अलग से ग्रो करना स्टार्ट कर देगा, फिर ये अलग से ग्रो करना स्टार्ट कर देगा। इसको हम बोलते हैं क्या, कटिंग। उसके बाद हमारा आता है ग्राफ्टिंग, सॉरी लेयरिंग। उसके बाद हम पढ़ते हैं लेयरिंग, ग्राफ्टिंग हम लास्ट में पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा आता है लेयरिंग। अब देखिए लेयरिंग में क्या होता है। लेयरिंग में एक सिंगल प्लांट है ऐसे करके, ठीक है, ये एक सिंगल प्लांट है, ठीक। अब इसमें क्या करना है, ये जो लास्ट वाला, कोई भी एक, एक स्टेम लो, इसको ऐसे ले जाओ, ठीक है, इसको ऐसे ले जाओ अंडरग्राउंड में, और फिर न-, दूसरी जगह से इसको निकालो, दूसरी जगह से इसको निकालो। अब देखो यार, इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे एक ये है, ये हमारी ग्राउंड है, एक पेड़ ऐसे उग रहा है, ठीक है, एक पेड़ ऐसे उग रहा है। हमने इसकी इस वाली चीज़ को, ऊपर वाली स्टेम को हमने बेंड किया, ज़मीन में ले गए ताकि इसको सॉइल, इसकी रूट बनना स्टार्ट हो जाए, और फिर ऊपर लेके आए, फिर ऊपर लेके आए। इसी प-, इसी वाले प्ला-, प्लांट को, ये लगा हुआ है, ये यहीं पे लगा हुआ है, ठीक है, ये यहीं पर लगा, लगा हुआ है, लेकिन हमने इसी की एक स्टेम लेके नीचे ले, ले गए अंडरग्राउंड, और फिर दूसरी जगह से निकाली इसको हमने, ठीक। ये यहीं पर लगा हुआ है, लेकिन ये भी एक नई जो स्टेम हमने यहाँ पे लगाई है, इसी की जो स्टेम यहाँ गाड़ी हुई है वो भी ग्रो करना स्टार्ट कर देगी, और इसके नीचे भी रूट्स आ जाएंगी, इसके नीचे भी क्या आ जाएंगी, रूट्स आ जाएंगी। इसको हम बोलते हैं लेयरिंग। इसको हम क्या बोलते हैं, लेयरिंग। उसके बाद जो लास्ट है हमारा वो है ग्राफ्टिंग। अब मेरे भाई ग्राफ्टिंग कैसे होती है? ग्राफ्टिंग में देख, जैसे ये है एक अलग मार्कर है, ठीक है, ये एक अलग मार्कर है, इनको दो प्लांट समझ लो, दो अलग अलग प्लांट्स हैं ये, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, ये लिया, ठीक, ये लिया, नीचे वाला अलग है, ऊपर वाला अलग है, बीच में मैंने बैंडेज लगा दी, मैंने इनको बांध दिया आपस में, दोनों को साथ में बांध दिया। इससे क्या होगा, जो नीचे वाला प्लांट है और ऊपर वाला प्लांट है, दोनों मिलकर एक नई वैरायटी बना सकते हैं, दोनों मिलकर एक वैरायटी बना सकते हैं। अब मैंने कटिंग में क्या बोला था, कटिंग रोज़ में होती है, जो, जो कटिंग वाला प्रोसेस मैंने बताया था वो रोज़ में होता है बोला था, और जो लेयरिंग वाला प्रोसेस होता है वो होता है जैस्मीन में और स्ट्रॉबेरी में, जैस्मीन एंड स्ट्रॉबेरी में। और जो ये वाला प्रोसेस है ग्राफ्टिंग वाला, ये होता है एप्पल्स में, एप्पल में। एप्पल्स की वेराइटीज़ इंक्रीज़ करने के लिए हम क्या करते हैं, ज़्यादातर ये एप्पल्स में होता है, और भी, और भी फ्रूट्स में होता है, और भी वेजिटेबल्स में होता है, बट ये ज़्यादातर ये एप्पल्स में होता है। तो हमने एक ये नीचे वाला पार्ट अलग लिया, अलग स्टेम ली, ये वाली अलग स्टेम ली, दोनों को साथ में बांध दिया। जब ये ग्रो करेंगे तो इनमें अलग दोनों की वेराइटीज़ देखने को मिलेंगी। हो सकता है इसकी कम मिले, इसकी ज़्यादा मिले, या इसकी ज़्यादा मिले, इसकी कम मिले, हो सकता है ये, बट नेसेसरी नहीं है कि इन दोनों की इसकी ज़्यादा मिलेगी, इसकी ज़्यादा मिलेगी, ऐसा कुछ नेसेसरी नहीं है। किसी की भी ज़्यादा मिल सकती है, किसी की भी कम, अम, आइडेंटिटी मिल सकती है, बट मिलेगी दोनों की, ठीक है। तो ये हमारा हो गया ग्राफ्टिंग। अब ये जो पढ़ा था वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, ये पूरा का पूरा आर्टिफिशियल था, ये नेचुरल नहीं था, ये पूरा आर्टिफिशियल था। अब नेचुरल क्या है ये देखना, नेचुरल में क्या होगा एक बार उसको और देख लेते हैं, क्योंकि भैया बच्चे यहाँ पे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि नेचुरल कौन सा है और आर्टिफिशियल कौन सा है। जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो वो गलत हो जाता है। अब देखो ये हमारा ग्राउंड है, मेरे स्कूल में ये वाली चीज़ होती थी। यहाँ पे बहुत सारी ग्रास पड़ी हुई है, ठीक है, यहाँ बहुत सारी ग्रास पड़ी हुई है, लेकिन ये सारी ग्रास सूखी हुई है, घास ग्रास सब सूखी हुई है सारी, ठीक है। तो क्या हुआ, एक, एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के बाद में रेनी सीजन आया। रेनी सीजन जब आया तो बरसात हुई, बारिश आई, और जब बारिश आई तो यही जो ग्रास जो येलो हो गई थी, ठीक है, सूख गई थी, येलो हो गई थी, वही ग्रास ग्रीन हो गई कुछ टाइम के बाद बारिश की वजह से। तो इसको हम बोलते हैं नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, जो कि अपने आप हुई है। बट जो कटिंग, लेयरिंग एंड ग्राफ्टिंग जो हमने कराई है, जो ये वाला वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है, ये आर्टिफिशियल है और ये नेचुरल है। अब इनके फ़ायदे क्या क्या हैं ये देखते हैं। अब देखो यार, कटिंग में अगर आप एक रोज़ को ग्रो करोगे, ठीक है, या किसी और प्लांट को ग्रो करोगे, तो आप पहले सीड लगाओगे, ठीक, उसको पानी दोगे, फिर कम से कम चार तीन चार हफ्ते में उसके एक थोड़ी छोटा सा एक प्लांट निकल के आएगा, फिर आप उसकी केयर करोगे, सनलाइट वगैरह, काफ़ी लंबा प्रोसेस है, काफ़ी लंबा प्रोसेस, टाइम टेकिंग प्रोसेस है। लेकिन अगर वहीं पर अगर वहीं पर आप कटिंग से करते हो इस चीज़ को, तो कटिंग से क्या स्टेम तोड़ा, दूसरी जगह लगाया, कुछ टाइम के बाद में आप देखोगे कि वो ग्रो करना स्टार्ट कर गया, क्योंकि वो हाफ ग्रो कर चुका है, वो ऑलरेडी हाफ ग्रो कर चुका है, उसको कुछ टाइम दोगे तो वो ग्रो कर जाएगा, डेफिनेटली ग्रो कर जाएगा, ठीक। वही इसके साथ में क्या है, जैस्मिन और स्ट्रॉबेरी वाला केस था, इसमें क्या था, जो हमने किया था लेयरिंग में, ठीक है, इसमें क्या था, इसमें यह है कि अगर आपने एक सीड लगाया है, ठीक है, कुछ ना कुछ वेराइटीज़, कुछ ना कुछ वेरिएशंस आते हैं सीड्स में, कुछ ना कुछ वेरिएशंस आते हैं। ये दोनों मार्कर एक ही हैं, बट इनमें कलर अलग अलग है, दोनों कलर अलग अलग हैं। वैसे ही सीड्स में होता है, सीड्स सारे एक ही होते हैं स्ट्रॉबेरी के, बट कुछ ना कुछ वेरिएशंस आ जाते हैं, छोटे छोटे वेरिएशंस, जिसकी वजह से मे बी टेस्ट चेंज हो जाता है या फिर उसका कुछ ना कुछ चेंज होता है, ठीक है, मे बी उसका थोड़ा सा कलर रेडिश ना हो, लाइट रेडिश हो या राइट मतलब ब्राइट रेड रेड हो, तो उस वजह से उसको रोकने के लिए या फिर सेम ब्रीड बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, लेयरिंग करते हैं, जिसकी मैं इसमें क्या होता है, एक ही सीड के प्लांट से, एक ही सीड, ये हमने प्लांट उगाया, फिर दूसरा प्लांट इसी से उगा दिया, फिर दूसरा प्लांट उसी से उगा दिया, इस तरीके से हम एक ही सीड से बहुत सारे प्लांट्स को ग्रो कर सकते हैं, जो कि same variety, same taste, same colour के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एक ये फ़ायदा मिलता है। अगर हम बात करें ग्राफ्टिंग, जो ये वाला था कि ये अलग लिया, ये अलग लिया, फिर दोनों को जोड़ दिया, इसमें भी हमें वेराइटीज़ देखने को मिलेंगी, क्योंकि ये एक अलग है, ये एक अलग है, इन दोनों को जब कंबाइन करेंगे, जोड़ेंगे, तो ये दोनों भी हमें मिलके एक नई वेराइटी देंगे, ठीक है, ये बात तय है। तो हमें इससे भी एक नई वेराइटी देखने को मिलेगी। तो ये कुछ एडवांटेजेस हैं कि ये टाइम बचाते हैं, बहुत सारी वेराइटीज़ भी हमें दे सकते हैं, और जो टेस्ट या फिर उसका वेराइटी का या फिर कुछ कह लो कलर का डिफरेंस आ सकता है, वो भी रोकते हैं ये, ठीक है, उससे भी हम बच सकते हैं, वो भी हम अपने लिए बचा सकते हैं।
अब हमारा जो लास्ट बचा था वो बचा था हमारा स्पोर फॉर्मेशन। मैंने इसको लास्ट में इसलिए रोक के रखा था मेरे भाई, क्योंकि देखो स्पोर फॉर्मेशन समझ में आ रहा है कि इसमें स्पोर्स होंगे, ठीक। छोटे छोटे स्पोर्स होते हैं, छोटे छोटे स्पोर्स होते हैं जो कि पैक्ड होते हैं, टोटली टोटली पैक्ड होते हैं। अब इसमें क्या होता है, जब ये पैक्ड होते हैं, ये पूरी तरह से पैक्ड है, जब ये बर्स्ट अप करेंगे, जब ये फटेगा, है ना, तो एयर के साथ में ये ब्लो करना स्टार्ट कर देंगे। ये क्या करेंगे, एयर के साथ में ब्लो करना स्टार्ट कर देंगे, उड़ना स्टार्ट कर देंगे, और जहाँ पर भी इनको फेवरेबल सूटेबल कंडीशंस मिलेंगी वहाँ पर ये ग्रो करना स्टार्ट कर देंगे, वहाँ पर ये ग्रो करना स्टार्ट कर देंगे। इसलिए मैंने बोला था कि स्पोर फॉर्मेशन थोड़ा सा अलग है। अभी भी समझ में नहीं आया होगा कि अलग कैसे है। इन सब में हम क्या कर रहे थे, इन सब में क्या कर रहे थे, इसको इसके साथ जोड़ा, इसको इसके साथ जोड़ा, बन गया, इसको ऐसे जोड़ा, इसको ऐसे जोड़ा, बन गया, ये कर रहे थे ना अब तक। इसको तो अमीबा को काट तोड़ा, दो पार्ट्स बने, प्लेनेरिया को तोड़ा, तीन पार्ट्स बन गए, फिर प्लाज्मोडियम ने अपने बढ़ा लिया अपने पार्ट्स को ब्रेक डाउन करके, वो फिर आगे बढ़ गया, है ना। वही हमने बडिंग में किया, हाइड्रा कट के एक नया मतलब एक इंडिविजुअल बना, वो अलग हो गया, एक नया बन गया, ऐसी तो कर रहे थे। बट इसमें इंडिविजुअल है, इसमें एक सिंगल इंडिविजुअल है जो कि हमारा स्पोर है, इसमें एक सिंगल इंडिविजुअल है जो कि हमारा स्पोर है, क्योंकि ये एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल है जो reproduction में हेल्प कर रहा है, जो asexualreproduction में हेल्प कर रहा है, जो कि ये स्पोर। इसलिए मैंने कहा था ये थोड़ा सा अलग है, क्योंकि इसमें एक इंडिविजुअल इन्वॉल्व है, इसमें एक इंडिविजुअल इन्वॉल्व है, समझे मेरे भाई। अब हमारा रह गया है सेक्सुअल reproduction, जो कि हम अगली वीडियो में करेंगे। अभी मैंने पूरा सेक्सुअल reproduction, asexualreproduction समझाया कि सिंगल पेरेंट होते हैं, Binary fission होता है जो कि अमीबा में होता है, मल्टीपल फिजन होता है, प्लाज्मोडियम में होता है, फ्रेगमेंटेशन स्पाइरोगैरा में, बडिंग हाइड्रा में स्पोर फॉर्मेशन होते हैं, रीजनरेशन प्लेनेरिया में होते हैं, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में तीन पार्ट्स आते हैं जो कि कटिंग, लेयरिंग और ग्राफ्टिंग होते हैं, ठीक। तो काफ़ी हो गया आज, ठीक है ना। अब हम अगली वीडियो में ये पढ़ेंगे सेक्सुअल reproduction, जिसमें दो पेरेंट इन्वॉल्व होते हैं। अब ये मैंने पहले ही बोला था कि वीडियोस पार्ट पार्ट्स में आएंगी। मैंने काफ़ी टाइम से वीडियोस अपलोड नहीं की हैं, तो मैंने कुछ प्री रिकॉर्डेड वीडियोस हैं जो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ, आपने कल शायद देख ली होगी वो। आज मैं ये लेक्चर दोबारा डाल रहा हूँ, दूसरा लेक्चर डाल रहा हूँ। मैं कोशिश पूरी करूँगा कि वीडियोस रेगुलर रहें, पर प्लीज़ मेरे को हेल्प करना कि मैं ग्रो कर सकूँ इस चैनल पे, इस चैनल के साथ, ताकि आगे जाके कंटेंट और क्वालिटी दोनों ही अच्छी हों, वीडियो क्वालिटी भी अच्छी हो, कंटेंट क्वालिटी भी अच्छी हो। सो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.